स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो तिरसठ हज़ार तिरसठ हज़ार रुपये की लिमिट जो है यहाँ पर अनब्लॉक हुई है, वो भी सिर्फ सिर्फ पैन कार्ड और आधार कार्ड के थ्रू। और ये जो लिमिट है आप लोग देख सकते हो कितने सिविल पे मिली है भाई, आठ सौ नब्बे सिविल पे तिरसठ हज़ार रुपये की लिमिट। अगर आपका सिविल थोड़ा सा मान लीजिए छः सौ, साढ़े छः सौ या सात सौ होगा तो जो आपको लिमिट मिलेगी वो दस से पंद्रह हज़ार रुपये की मिलेगी। बिल्कुल लाइव प्रोसेस करके दिखाऊंगा इस वीडियो में आप लोगों को, लेकिन इससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी एप्लीकेशन है, क्या क्या प्रोसेस करना होगा और कैसे आपको अप्लाई करना होगा। इसके लिए आपको एक रेफर कोड की जरूरत पड़ेगी, वो कोड आपको मैं ही प्रोवाइड करूंगा। ना वो कोड ना वो कोड वीडियो में मिलेगा, ना ही टेलीग्राम के वीडियो के सॉरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सिर्फ मिलेगा आपको टेलीग्राम पे। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी आप लोगों से, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक जरूर कंप्लीट कर दीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा केयरफुल होने वाली है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और अप्लाई करके आप लोगों को दिखाएंगे बारी बारी से सारा स्टेप, और लास्ट में हम बताएंगे आप लोगों को कि कौन सी ये एप्लीकेशन है। अब यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है एक्टिवेट पे लेटर का। अभी रिसेंटली क्या है कि मैंने एक नंबर से ट्राई किया था, फॉर एग्जांपल डमी के तौर पे मैं चेक कर रहा था कि मिल रहा है नहीं मिल रहा। अभी मेरे पास नंबर है, मैं इसको एक बार जो है लॉगिन कर लेता हूँ। एंड लॉगिन करने के बाद मेरी जो आधी से ज़्यादा प्रोफाइल है वो इनकम्प्लीट है, तो मैं इसको कंप्लीट करना चाहूँगा आपके सामने और आपको मैं दिखाऊँगा कि कैसे यहाँ पर अप्लाई करना होगा। एंड इनफैक्ट नंबर हमारे पास जो है वो हमने डाल के ओ टी पी हमें फिल कर देना है। देखिए जो भी डिटेल आप डालोगे बिल्कुल राइट डालना है, कोई भी रॉन्ग इन्फॉर्मेशन नहीं देना है, ठीक है। हम आ चुके हैं लास्ट स्टेप पर, यहाँ पे पूरा डाटाबेस आ चुका है और जिसका मैंने अप्लाई किया था उनका है ये। तो इफ़ यू डोंट माइंड मैं इसको एक बार स्किप कर देता हूँ क्योंकि ये पर्सनल डाटा है, तो इफ़ यू डोंट माइंड. अब आ चुके हैं अपने लिमिट पे। अब यहाँ पर सामने देख सकते हो बिट लाइव प्रूफ आपको मैं दिखा रहा हूँ, तिरसठ हज़ार रुपये की जो लिमिट है वो मिली है, कंप्लीट ई के वाई सी। अब यहाँ पे जो है ई के वाई सी का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट करना होता है, लेकिन इससे पहले आपको रेफर कोड डालने की जरूरत पड़ेगी जब आप अप्लाई करने जाओगे पे लेटर के लिए। लेकिन आपको मैं बता दूंगा कैसे करना है, लेकिन इससे पहले मैं आपको प्रोसीड करके दिखा देता हूँ। और यहाँ पे कंटिन्यू कर देते हैं। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड आएगा, डेटेक्स हमारा लोकेशन करेगा, तो लोकेशन को हमें अलाउ कर देना है। अब जो हमारी जो लिमिट अप्रूव्ड हुई है वो हुई है भाई N D X two two P private limit की तरफ से, और ये मेरी लिमिट नहीं है, हमारे एक सब्सक्राइबर हैं उनकी है, मैं उनका अप्लाई कर रहा था जस्ट फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब यहाँ पे सब कुछ हो गया, कंटिन्यू कर देते हैं। कंटिन्यू करने के बाद फीस डॉक्यूमेंट आ जाए, ओके, टर्म और कंडीशन को हमने अलाउ कर दिया है। अब यहाँ पर ऑटो सेटअप रीपेमेंट का शेड्यूल आपको देखने को मिल जाता है, तो हमें करना पड़ेगा अपने फ्रेंड को कॉन्टैक्ट, क्योंकि ऑटो पेमेंट जो है करना पड़ेगा। अब यहाँ पे यूपीआई ऑथोराइज है और यूपीआई से हम ऑथोराइज कर सकते हैं, तो ये प्रोसेस मैं कंप्लीट करता हूँ। एक बारी मैं उनको कॉल कर लेता हूँ, कॉल करने के बाद ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद फिर से वीडियो को स्किप करके दोबारा से सो फाइनली जो है यूपीआई आईडी से हमने जो ई मनी का जो प्रोसेस था वो सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप के ऊपर।
ओके, तो सक्सेसफुली जो है हमारी एप्लीकेशन सबमिटेड हो गई है। अब चेक एप्लीकेशन स्टेटस पे हम क्लिक पे क्लिक करके देखेंगे और यहाँ पर गो बैक का एक ऑप्शन है, इस पर हम बैक हो जाते हैं थोड़ी देर के लिए। जस्ट अ मिनट, एक दोबारा से हम इसको एक बार ओपन करेंगे। ओ बाय द वे मैंने आपको एप्लीकेशन बताया नहीं, if you don't mind. Application नाम है पे यू मी और यहाँ पर आपको शॉपिंग करने के लिए बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं एक एक रुपये में, लेकिन आप इसको छोड़ दीजिएगा। आपको कहाँ पे आना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ लिखा होगा pay you buy now pay later, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को pending for application under review show हो जाएगा। हमारी एप्लीकेशन अंडर रिव्यू चली गई है। अब देखना ये है कि अप्रूवल मिलेगा या फिर नहीं। थोड़ा सा वेट करेंगे और देखेंगे कि भाई कितना टाइम लगेगा। हाँ, अगर आपको रेफर कोड चाहिए इस पे लेटर को अप्लाई करने के लिए तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा कंप्लीट। और।